नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम रिजॉर्ट शहर या कैसीनो शहर के बारे में बात करने जा रहे हैं और वह शहर Las Vegas है। Las Vegas अमेरिका के नेवादा के मोजावे रेगिस्तान में एक शहर है जिसकी स्थापना 1905 में एक रेलमार्ग के खुलने के बाद हुई थी जो लॉस एंजलिस और सॉल्ट लेक सिटी को जोड़ता था। इस स्टॉपओवर ने कुछ किसानों को शहर की ओर आकर्षित किया और तब शहर में ताज़ा पानी भी पहुंचाया गया। 1911 में शहर को क्लार्क काउंटी के हिस्से के रूप में शामिल किया गया था। 1931 में शहरीकरण तब शुरू हुआ जब बोल्डर बांध, अब हूवर बांध, पर काम शुरू हुआ, जिससे युवा पुरुष श्रमिकों की भारी भीड़ आई जिनके लिए माफिया द्वारा बड़े पैमाने पर थिएटर और कैसीनो बनाए गए। बांध से मिलने वाली बिजली ने स्ट्राइप के किनारे कई नए होटलों के निर्माण को भी सक्षम बनाया। Las Vegas अपनी नाइट लाइफ, शानदार रिसोर्ट्स और विभिन्न प्रकार के मनोरंजन विकल्पों के लिए जाना जाता है। आइए जानते हैं Las Vegas के बारे में कुछ रोचक तथ्यों के बारे में। प्रसिद्ध Las Vegas Strip Las Vegas की शहर सीमा के भीतर स्थित नहीं है। यह वास्तव में क्लार्क काउंटी के अधिकार क्षेत्र में आता है। Las Vegas दुनिया के 20 सबसे बड़े होटलों में से आधे से अधिक का घर है। 520 फीट व्यास वाला और 550 फीट ऊंचा खड़ा High Roller ग्रह पर सबसे ऊंचे अवलोकन चक्र और ऑब्जर्वेशन व्हील होने का रिकॉर्ड रखता है। स्ट्रेटोस्फियर अमेरिका में सबसे ऊंचा अवलोकन टावर और ऑब्जर्वेशन टावर है और मिसिसिपी नदी के पश्चिम में दूसरी सबसे ऊंची स्वतंत्र संरचना है जो 1149 फीट की ऊंचाई पर है। 1.6 मिलियन से अधिक की आबादी के साथ Las Vegas मेट्रोपॉलिटन क्षेत्र राज्य में सबसे घनी आबादी वाला क्षेत्र है। शहर में प्रति वर्ष 5 इंच से कम वर्षा होती है। वेगास में शेलफिश की खपत प्रतिदिन साठ हजार पाउंड से अधिक है, जो संयुक्त राज्य अमेरिका के बाकी हिस्सों की तुलना में अधिक है। लैंडमार्क्स। Las Vegas कई प्रसिद्ध स्थलों का घर है। यहाँ हमने उनमें से कुछ को सूचीबद्ध किया है। Las Vegas Strip सड़क का एक 4.2 मील लंबा स्ट्रेच जो दुनिया के कई सबसे बड़े होटल और कैसीनो का घर है। Fremont Street Las Vegas शहर में एक पैदल यात्री मॉल जहां लाइट और साउंड आपकी शाम बनाती है। स्ट्रेटोस्फियर टावर 1149 फुट टावर जो शहर के मनोरम दृश्य प्रस्तुत करता है और इसमें एक घूमने वाला रेस्तरां है। Bellagio फाउंटेन एक कोरियोग्राफ किया गया पानी का फीचर जो संगीत के लिए सेट है और रात में रोशनी करता है।
नियॉन संग्रहालय Las Vegas के अतीत से ऐतिहासिक नियॉन संकेतों को संरक्षित करने और प्रदर्शित करने के लिए समर्पित एक संग्रहालय। Seven magic mountain Las Vegas के दक्षिण में रेगिस्तान में स्थित चमकीले रंग के पत्थरों के साथ टावरों की एक सार्वजनिक कला स्थापना। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। कुल casino. Nevada gaming control board के अनुसार एक कैसीनो को स्लॉट मशीनों और वीडियो पोकर मशीनों सहित पंद्रह से अधिक जुआ मशीनों के रूप में परिभाषित किया गया है। हालांकि इस शब्द में स्पोर्ट्स बुक्स, बिंगो और हॉर्स रेसट्रैक शामिल नहीं हैं। इन मानकों के आधार पर Las Vegas में लगभग 150 कैसीनो हैं। नेवादा गेमिंग कमीशन के अनुसार Las Vegas में सबसे बड़ा कैसीनो व्यान और एनकोर कॉम्प्लेक्स है, जो Las Vegas Strip के उत्तरी छोर पर स्थित है। विन और ऑनकोर का संयुक्त गेमिंग स्थान एक लाख छियासी हजार एक सौ सत्तासी वर्ग फुट से अधिक है। सबसे प्रसिद्ध कैसीनो। Las Vegas कई प्रसिद्ध कैसीनो का घर है, लेकिन केवल एक को चुनना मुश्किल है। तो आइए Las Vegas के कुछ सबसे प्रसिद्ध कैसीनो के बारे में जानते हैं। द वेनिशन, यह कैसीनो अपनी शानदार इटली की थीम वाली सजावट और वास्तुकला के लिए जाना जाता है। इसमें 2500 से अधिक स्लॉट और वीडियो पोकर मशीनें, 115 गेमिंग टेबल शामिल है। Bellagio, यह कैसीनो अपने प्रतिष्ठित फाउंटेन शो के लिए प्रसिद्ध है, जो संगीत और रोशनी पर आधारित है। इसमें एक कंजर्वेटरी और बॉटैनिकल गार्डन्स भी हैं जो देखने लायक हैं। Caesars Palace, यह कैसीनो अपनी रोमन थीम वाली सजावट और वास्तुकला के लिए जाना जाता है। इसके अंदर एक स्पोर्ट्स बुक है जो गेमिंग फ्लोर के इस 15,580 वर्ग फुट कोने में बड़े गेम के दौरान टेलगेटिंग शैली का अनुभव प्रदान करती है। एमजीएम ग्रैंड, यह दुनिया का सबसे बड़ा कैसीनो है। इसमें 2500 से अधिक स्लॉट मशीनें, एक सौ उनतालीस पोकर और अन्य गेमिंग टेबल और एक रेस और स्पोर्ट्स बुक शामिल हैं। The Cosmopolitan of Las Vegas, यह कैसीनो अपनी आधुनिक सजावट और वास्तुकला के लिए जाना जाता है। इसमें द चंदेलियर नामक तीन मंजिला बार है जिसमें दो मिलियन से अधिक क्रिस्टल हैं। मेरी खोज के अनुसार Las Vegas का सबसे महंगा होटल पाम्स कैसीनो रिजॉर्ट है। इस होटल के एम्पैथी सुइट की कीमत प्रति रात एक लाख डॉलर है और इसे दुनिया का सबसे महंगा होटल माना जाता है। सुइट में एक निजी पूल, तेरह सीटों वाला बार, एक मसाज रूम और 24 घंटे बटलर सेवा की सुविधा है। Palms casino resort two storey sky villa और हार्डवुड स्वीट जैसे अन्य शानदार आवास भी प्रदान करता है। Las Vegas में कैसीनो कितना पैसा कमाते हैं?
Las Vegas में कैसीनो द्वारा कमाए जाने वाले पैसे की मात्रा समय अवधि और कैसीनो के आधार पर निर्भर करती है। नेवादा गेमिंग कंट्रोल बोर्ड के अनुसार Las Vegas Strip पर कैसीनो ने डॉलर दो दशमलव एक बिलियन एकत्र करके 2021 की तीसरी तिमाही के दौरान एक रिकॉर्ड स्थापित किया। 2022 में Las Vegas Strip, MGM Grand और Bellagio जैसे विशाल कैसीनो ने डॉलर आठ दशमलव दो नौ बिलियन की कुल जीत दर्ज की, जो पिछले वर्ष से 17 परसेंट की वृद्धि थी। Las Vegas के कैसीनो चलाने वाले सालाना राजस्व में डॉलर तीन बिलियन से डॉलर ग्यारह ट्रिलियन तक रेवेन्यू उत्पन्न करते हैं। यदि आपको यह वीडियो पसंद है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और अधिक वीडियो के लिए नोटिफिकेशन बेल को दबाना न भूलें।